तो आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। Welcome to this vedio. तो फ्रेंड, इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं medicinal chemistry सेकंड के questionpaper के बारे में। तो friend, b pharmacy 5th semester के अंदर ये सब्जेक्ट है हमारे लिए medicinal chemistry सेकंड। तो फ्रेंड, ये जो questionpaper है हमारे पास वो 2020 का है। तो हमने ऑलरेडी 2021 का questionpaper अपलोड कर दिया है। अगर आपने नहीं देखा तो वहाँ पर जाके आप, अ, प्लेलिस्ट के अंदर अवेलेबल है, वहाँ पर जाके आप देख सकते हो। तो फ्रेंड, आपका जो सेमेस्टर एग्जाम होता है टोटल 75 मार्क्स का होता है। मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि फ्रेंड्स, जो भी आपका questionpaper है, questionpaper पैटर्न अलग हो सकता है, लेकिन उसके अंदर जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो आ-, आपके लिए वो सेम क्वेश्चंस होते हैं। ओके, आप questionpaper पैटर्न अलग है वो मुझे आ, पता है, लेकिन जो भी क्वेश्चन उसके अंदर पूछे जाने वाले, जैसे कि 10 मार्क्स के हो गए, 5 मार्क्स के, 2 मार्क्स के, तो ये जो क्वेश्चन है फ्रेंड वहाँ पे आपको सेम पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर आप सिर्फ क्वेश्चन के ऊपर फोकस कीजिए, questionpaper पैटर्न को साइड में रखें। तो देखते हैं, चलो फर्स्ट जो लॉन्ग आंसर्स क्वेश्चन है तो उसके अंदर आपको total tone, अ, टोटल 2 क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं। हर एक क्वेश्चन 10 मार्क्स के लिए वहाँ पर पूछा जाएगा। उसके अंदर आपको 3 क्वेश्चन दिए गए होते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं 10 मार्क्स का, classify antineoplastic agent with example. तो यहाँ पर आपको एंटीनियोप्लास्टिक एजेंट का क्लासिफिकेशन लिखना है और उसके कुछ एग्जाम्पल है, तो कौन-कौन से एंटीनियोप्लास्टिक एजेंट्स है तो उसके एग्जाम्पल भी यहाँ पर आपको लिखने हैं। Outline the synthesis of micro sorry mercaptopurine and methotrexate. Okay, तो इनका सिंथेसिस वहां पर आपको लिखना है। सेकंड क्वेश्चन पूछा गया है, देख लीजिए, classify anti hypertensive agent with example. तो एंटी हाइपरटेंसिव एजेंट कौन से होते हैं, उसके क्या-क्या एग्जाम्पल्स है, कौन-कौन से ड्रग है, कौन-कौन से एजेंट है, तो उसके बारे में यहाँ पर आपको लिखना है, उसका क्लासिफिकेशन लिखना है एंड मोड ऑफ एक्शन लिखना है आपको कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स का, and give the synthesis of isosorbide dinitrate. Okay, और आइसोसॉर्बाइड डाइनाइट्राइट का यहाँ पर आपको सिंथेसिस लिखना है। अगर आप सिलेबस कॉपी देख लेते हो आपकी, तो फ्रेंड्स वहाँ पर आपको जो भी आपका ड्रग है, जैसे कि आइसोसॉर्बाइड डाइनाइट्राइट रेट जो ड्रग हो गया तो उसके ऊपर आपको स्टार किया गया होगा। क्यों? क्योंकि उसका सिंथेसिस है, जो भी सिंथेसिस जिस भी ड्रग का आपको सिंथेसिस वहाँ पर लिखना है तो उसके ऊपर स्टार किया गया होता है सिलेबस के अंदर, या फिर सिलेबस कॉपी के नीचे वहाँ पर आपको दिया हो, दिया गया होता है कि इसका आपको सिंथेसिस लिखना है। तो उसके ऊपर ज़्यादा फोकस कीजिए आप सिंथेसिस के ऊपर, और जो क्लासिफिकेशन होते हैं क्लासिफिकेशन के ऊपर भी आपको यहाँ पर फोकस करना चाहिए। थर्ड क्वेश्चन देख लीजिए, classify local anaesthetic agent and discuss SAR of benzoic acid and analyte class of local anaesthetic agent with suitable example. तो ये लोकल एनेस्थेटिक एजेंट के क्लासिफिकेशन के बारे में यहाँ पर आपको जानकारी देनी है और उसका सार भी लिखना है, structural activity and relationship.
सिंपल क्वेश्चन है फ्रेंड्स। तो जो क्लासिफिकेशन हो गया जैसे कि anti neoplastic, anti hypertensive, local anaesthetic agent, तो इसके वीडियो ऑलरेडी हमने अपलोड कर दिया हमारे चैनल के ऊपर। वहाँ पर आपको प्लेलिस्ट के अंदर मिल जाएंगे। फार्माकोलॉजी वहाँ पर करके सब्जेक्ट है तो उसके अंदर आपको क्लासिफिकेशन मिल जाएगा और medicinal chemistry भी वहाँ पर प्लेलिस्ट है तो वहाँ पर आपको सारे क्लासिफिकेशन वहाँ पर आपको मिल जाएंगे। तो ऐसे टेन मार्क्स के क्वेश्चन यहाँ पर आपको पूछा जाता है फ्रेंड्स। अब आते हैं शॉर्ट आंसर्स के ऊपर। तो ये जो क्वेश्चन है फ्रेंड आपको फाइव मार्क्स के लिए पूछा जाता है। हर एक यहाँ पर आपको सेवन क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, हर एक क्वेश्चन फाइव मार्क्स के लिए मिल जाएगा। ऐसे हमारा जो पार्ट बी है वो थर्टी फाइव मार्क्स के लिए होता है। तो देख लीजिए इसके अंदर क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं। Explain in detail about histamine receptor, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हिस्टामाइन रिसेप्टर कई बार एग्जाम में पूछा गया है। अगर आप 2021 का questionpaper निकालोगे तो उसके अंदर भी आपको ये क्वेश्चन अवेलेबल मतलब मिल जाएगा। Okay, and their biological importance, और उसके बायोलॉजिकल इंपॉर्टेंस क्या क्या है उसके बारे में यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करना है। फिफ्थ नंबर पर आता है what are the potassium sparing diuretics. तो पोटेशियम स्पैरिंग डायूरेटिक्स क्या होते हैं? Outline the synthesis and medi-, medicinal uses of chlorothiazide. Okay, chlorothiazide का यहाँ पर आपको मेडिसिनल यूजेस एंड उसके सिंथेसिस यहाँ पर आपको लिखने हैं। Six number, write a note on cardiac glycoside use in the treatment of congestive heart failure. इसके ऊपर आपको नोट्स लिखने हैं, कार्डियक ग्लाइकोसाइड के ऊपर यहाँ पर आपको नोट्स लिखने हैं। Seven number, what are lipid lowering agent. तो लिपिड लोअरिंग एजेंट्स क्या होते हैं? Give the structure and uses of lovastatin, clofibrate and cholestyramine. तो इनके स्ट्रक्चर यहाँ पर आपको लिखने हैं और उसके यूजेस, उसी के साथ उसके यूजेस भी यहाँ पर आपको लिखने हैं। तो याद रखना फ्रेंड्स, लिपिड लोअरिंग एजेंट्स के बारे में यहाँ पर आपको जानकारी देनी है। एट नंबर का classify anti arrhythmic agent with example, give the synthesis of disopyramide. Okay, तो डाइसोपैरामाइड का यहाँ पर आपको सिंथेसिस लिखना है और जो एंटी रिदमिक एजेंट है तो उसका क्लासिफिकेशन विथ एग्जाम्पल यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करना है। तो इसका भी वीडियो हमने ऑलरेडी बनाया है फ्रेंड्स, तो प्लेलिस्ट के अंदर जाकर आप देखोगे तो वहाँ पर आपको वीडियो मिल जाएगा। नाइन नंबर पे आता है discuss about the medicinal importance and corticosteroid and give the structure and uses of any two corticosteroids. Corticosteroids के बारे में यहाँ पर आपको लिखना है, उसके स्ट्रक्चर और उसके यूजेस के बारे में, उसकी क्या क्या इंपॉर्टेंस है, मेडिसिनल इंपॉर्टेंस है, तो उसके बारे में भी यहाँ पर आपको जानकारी देनी है। टेन नंबर का describe the chemistry of oral contraceptives, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, शॉर्ट नोट्स के लिए भी पूछा जाता है एग्जाम के अंदर। तो यहाँ पर ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव्स कौन कौन से है तो उसके बारे में जानकारी देनी है, उसे डिस्क्राइब करना है यहाँ पे। Next question, write a note on anti thyroid drugs. तो एंटी थायराइड ड्रग्स के ऊपर यहाँ पर आपको नोट्स लिखने हैं and give the structure and uses of any two.
जो एंटी थायराइड ड्रग्स है, तो किसी भी टू ड्रग्स का यहाँ पर आपको स्ट्रक्चर निकालना है और उसके यूजेस यहाँ पर आपको लिखने हैं। ना last question, what are the hypoglycemic agent. तो हाइपोग्लाइसेमिक एजेंट क्या होते हैं, discuss about the glycosidase inhibitor as antibiotic agent. तो ये हो गया फ्रेंड्स शॉर्ट आंसर्स क्वेश्चन। तो यहाँ पर टू मार्क्स के क्वेश्चन से कुछ, तो टू मार्क्स के क्वेश्चन भी हम देख लेते हैं, क्योंकि एग्जाम में कई बार टू मार्क्स या फिर थ्री मार्क्स के लिए पूछा जाता है। तो कौन कौन से क्वेश्चंस, कैसे क्वेश्चंस वहाँ पर आपको पूछे जाएंगे, तो उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पर देख लीजिए फर्स्ट क्वेश्चन उसके अंदर, write the structure and uses of any two amino alkyl ethers derivatives as antihistaminic agents. Fourteen number, write the structure and uses of any two H two antagonist. तो एच टू एंटागोनिस्ट कौन कौन से, उसका स्ट्रक्चर और उसके यूजेस यहाँ पर आपको लिखने हैं। Fifteen number, explain the mechanism of action of gastric proton pump inhibitor. Friends gastric proton pump sorry inhibitor हो गया या फिर कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स हो गया, डायूरेटिक्स हो गया, तो इन सब का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन आपको पता होना चाहिए। एग्जाम में इसके ऊपर भी ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है। Okay, sixteen number, write briefly about nitrovasodilators. तो नाइट्रोवैसोडाइलेटर्स क्या होते हैं उसके बारे में जानकारी देना है। Seventeen number, discuss the mechanism of action of acetazolamide. तो एसिटाजोलामाइड का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन यहाँ पर आपको लिखना है। फ्यूरोसेमाइड का यहाँ पर आपको सिंथेसिस लिखना है। Write the structure and uses of two anticoagulants. तो किसी भी टू एंटीकोएगुलेंट्स का स्ट्रक्चर और यूजेस यहाँ पर आपको लिखना है। नेक्स्ट वारफेरिन का सिंथेसिस यहाँ पर आपको लिखना है। Structure and uses of oestrogen, oestrogen का स्ट्रक्चर एंड यूजेस, उसका सिंथेसिस क्या है, तो उसके बारे में यहाँ पर आपको जानकारी देनी है। Next last question, write the structure and uses of meglitinide and chlorpropamide. Okay, तो इसका स्ट्रक्चर एंड यूजेस यहाँ पर आपको लिखना है। तो फ्रेंड एक क्वेश्चन था हमारे पास medicinal chemistry सेकंड का, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। तो फ्रेंड medicinal chemistry के अंदर आपको ज़्यादा फोकस किसके ऊपर करना है, जो हमारा सार हो गया तो सार के ऊपर ज़्यादा फोकस करना चाहिए। बाद में जो क्लासिफिकेशन है तो क्लासिफिकेशन के ऊपर भी फोकस करना है, जैसे कि स्ट्रक्चर हो गया, बाद में उसके मेडिसिनल यूजेस क्या क्या है, तो इसके बारे में आपको जानकारी डिटेल में जानकारी होनी चाहिए। क्लासिफिकेशन के ऊपर आपको ज़्यादा फोकस करना है फ्रेंड्स, और उसके जो एग्जाम्पल्स है, बाद में उसका सिंथेसिस हो गया, तो इन सब के ऊपर भी आपको ज़्यादा फोकस करना है। तो यहाँ से ही क्वेश्चन आपको ज़्यादा एग्जाम में पूछे जाते हैं। आई होप आपको समझ में आ गया होगा questionpaper कैसे यहाँ पर आपको क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। अगर आपको किसी और सब्जेक्ट का questionpaper चाहिए तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। तो फ्रेंड इस vedio के अंदर इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट vedio में। Thank you so much.